नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
अयोध्या में इस बार भी भव्य होगी दीपावली। पिछले साल दीपावली के मौके पर अयोध्या में विशाल दीपोत्सव का आयोजन किया गया था, जिसकी तस्वीरों ने लोगों का मन मोह लिया था। बता दें, इस साल भी राज्य सरकार ऐसी ही तैयारी में है। योगी आदित्यनाथ सरकार इस साल दीपावली पर अयोध्या में सरयू नदी के घाटों पर साढ़े सात लाख दिए जलाएंगी। बता दें, राज्य सरकार ने अपने साल 2020 के रिकॉर्ड को तोड़ने की योजना बनाई है, जब दीपोत्सव के दौरान साढ़े पाँच लाख दिए जलाए गए थे। आधिकारिक प्रवक्ता के अनुसार पर्यटन विभाग को आयोजन की तैयारी करने और उसी के लिए प्रस्ताव प्रस्तुत करने के लिए कहा गया है। झारखंड में तीन दिनों के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है। इसमें कहा गया है कि 19 से 20 अगस्त तक लगभग पूरे झारखंड में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्जे की बारिश होगी, मेघ गरजेंगे और वज्रपात की घटनाएं भी हो सकती है। बता दें, 19 अगस्त को दक्षिण पूर्वी तथा उत्तर पश्चिमी झारखंड यानी पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा के साथ साथ अन्य कई जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। बता दें, रांची के मौसम की बात करें तो 22 अगस्त तक आसमान में बादल छाए रहेंगे। गोड्डा में जनता के बीच पहुंचे सीएम हेमंत, सैंतीस योजनाओं का उद्घाटन। संताल परगना के दो दिवसीय दौर पर झारखंड के सीएम Hemant Soren गोड्डा पहुंचे। बता दें, ग्रामीणों ने सीएम श्री सोरेन का गर्मजोशी से स्वागत किया। वहीं आयोजित कार्यक्रम में सैंतीस योजनाओं का उद्घाटन और तेईस योजनाओं का शिलान्यास कर जनता को समर्पित किया। बता दें, गोड्डा पहुंचे सीएम श्री सोरेन ने सुंदर पहाड़ी में आयोजित कार्यक्रम में उन्होंने सात हजार पचास लाख की सैंतीस योजनाओं का उद्घाटन एवं बाईस सौ तीस लाख की तेईस योजनाओं का शिलान्यास किया। झारखंड में कैरियर सेंटर में तब्दील होंगे नियोजनालय। झारखंड के नियोजनालय कैरियर सेंटर के रूप में बदले जाएंगे। साथ ही सभी औद्योगिक प्रतिष्ठानों एवं अन्य सरकारी व गैर सरकारी संस्थानों को बहाली से पहले रिक्तियों से संबंधित जानकारी इन कैरियर सेंटरों को अनिवार्य रूप से देनी होगी, ताकि वहां निबंधित बेरोजगारों को प्रतिनियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होने का अवसर मिल सकेगा। बता दें, प्रस्तावित सामाजिक सुरक्षा नियमावली 2021 में प्रखंड स्तर पर ऐसे नियोजनालय स्थापित करने की बात कही गई है। साथ ही यह भी कहा गया है कि राज्य सरकार पूर्व से संचालित नियोजनालयों को भी कैरियर सेंटर के रूप में घोषित कर सकेगी। झारखंड कैबिनेट की बैठक 24 अगस्त को। झारखंड कैबिनेट की बैठक मंगलवार को होगी। 24 अगस्त को 4 बजे से प्रस्तावित बैठक है। बता दें, इस बैठक में उद्योग विभाग और कार्मिक के कुछ महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर विचार होगा। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में होने वाली बैठक में पारा शिक्षकों का स्थायीकरण, कोरोना महामारी की तीसरी लहर को लेकर उपाय आदि मुद्दों पर चर्चा हो सकती है। बता दें कि झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र भी 3 सितंबर को शुरू हो रहा है। इससे पूर्व कैबिनेट की यह आखिरी बैठक हो सकती है।
पारा शिक्षकों को अस्थायी करने पर बनी सहमति। झारखंड में समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण तथा वेतनमान देने पर निर्णय के लिए बुधवार को एक दौर की बैठक संपन्न हो गई। बता दें, शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने विभागीय कमेटी के साथ बैठक कर पारा शिक्षकों को बिहार की तर्ज पर नियोजित करने पर चर्चा की। बताया जाता है कि पदाधिकारियों ने इस पर सहमति जताई है। इसके लिए आवश्यक प्रक्रिया पूरी की जाएगी। विधि, कार्मिक, वित्त तथा कैबिनेट की स्वीकृति ली जाएगी। विभागीय कमेटी के साथ बैठक संपन्न होने के बाद मंत्री शाम में एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा तथा झारखंड प्रशिक्षित पारा शिक्षक संघ के प्रतिनिधियों के साथ बैठक करेंगे तथा विभागीय कमेटी की बैठक में लिए गए निर्णय की जानकारी देंगे। जमशेदपुर के मनोज कुमार को मिलेगा राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कारों की घोषणा हो गई है। बता दें, इस बार झारखंड के एक शिक्षक को ही यह पुरस्कार मिलेगा। जमशेदपुर के गोलमुरी स्थित हिंदुस्तान मित्र मंडल स्कूल के शिक्षक मनोज कुमार सिंह राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चुने गए हैं। बता दें, पाँच सितंबर को शिक्षक दिवस के अवसर पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद पुरस्कृत करेंगे। राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए देश भर के चौवालीस शिक्षकों का चयन हुआ है। इसमें एक शिक्षक झारखंड के हैं। इसके अलावा बिहार के दो शिक्षक, बंगाल के एक शिक्षक और उड़ीसा के दो शिक्षक का चयन राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किया गया है। होमगार्ड जवानों की नहीं हुआ वेतन भुगतान। झारखंड में होमगार्ड जवानों को समान काम के लिए समान वेतन नहीं मिल रहा है। बता दें, वहीं अब दूसरी तरफ होमगार्ड जवानों से काम लेकर वेतन लंबे अरसे से लटकाए रखने का मामला सामने आया है। बता दें, देवघर जिला में कोरोना ड्यूटी करने वाले जवानों वार्षिक माध्यमिक इंटरमीडिएट परीक्षा 2020 और मदरसा बोर्ड 2016 की परीक्षा ड्यूटी में लगाए गए जवानों को भुगतान नहीं मिला है। इस बात का खुलासा होमगार्ड वेलफेयर एसोसिएशन के महामंत्री राजीव कुमार तिवारी के द्वारा मांगे गए सूचना के अधिकारी संबंधी जवाब से हुआ है। झारखंड शिक्षक प्रतिनियुक्ति में भारी गड़बड़ी। राज्य के 80 उत्कृष्ट विद्यालयों में शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति की गई है। शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति माध्यमिक शिक्षा निदेशालय द्वारा की गई है। बता दें, झारखंड माध्यमिक शिक्षा संघ ने शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति में हुई विसंगति को लेकर माध्यमिक शिक्षा निदेशालय को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में कहा गया है कि प्रतिनियुक्ति में काफ़ी विसंगति है। कई शिक्षकों को उनके विषय से अलग विषय में प्रतिनियुक्त कर दिया गया है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 217 है। वहीं भारत में पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख अंठावन हज़ार आठ सौ छियानवे है। झारखंड के स्कूलों में होगी सभी बच्चों की कोरोना जांच। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव ने स्कूलों में बच्चों के नियमित कोरोना जांच का आदेश दिया है। जिलों को प्रतिदिन बच्चों व शिक्षकों की उपस्थिति की भी जानकारी देने को कहा गया है।
बता दें, शिक्षा सचिव ने यह निर्देश मंगलवार को विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक में दिया। बैठक में सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक शामिल हुए। जिलों को राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे परीक्षा की तैयारी करने को भी कहा गया। इस वर्ष सर्वे नवंबर में होने की संभावना है। बता दें, सीबीएसई द्वारा राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे परीक्षा ली जाएगी। बिना सब्सिडी वाला गैस सिलेंडर पच्चीस रुपया महंगा। चौदह किलो नॉन सब्सिडी वाला सिलेंडर पच्चीस रुपया महंगा हो गया है। बता दें, अब ग्राहकों को आठ सौ बानवे रुपये की जगह नौ सौ सत्रह रुपये प्रति सिलेंडर देने होंगे। ग्राहकों को सब्सिडी के रूप में बैंक खाते में सैंतीस रुपया छिहत्तर पैसा भेजे जाएंगे। वहीं उन्नीस किलो वाला कमर्शियल सिलेंडर पाँच रुपये सस्ता हुआ है। इसके लिए ग्राहकों को सत्रह सौ सैंतालीस रुपये की जगह सत्रह सौ बयालीस रुपये देने होंगे। झारखंड में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर। झारखंड में अगला पंचायत चुनाव दलीय आधार पर कराया जा सकता है। राज्य सरकार दलीय आधार पर पंचायत चुनाव कराने का मंथन कर रही है। इसके लिए ग्रामीण विकास विभाग विभिन्न राज्यों की पंचायत नियमावली का अध्ययन कर रहा है। अध्ययन के बाद पंचायतों में दलीय आधार पर चुनाव कराने की संभावना पर विमर्श किया जाएगा। उसके बाद जरूरत महसूस होने पर राज्य के पंचायत चुनाव नियमावली में बदलाव किया जाएगा। बता दें, राज्य में पंचायत चुनाव दलीय आधार पर कराने से संबंधित कोई नियम नहीं है। तीसरी लहर खत्म होने के बाद ही पंचायत चुनाव। कोविड नाइन्टीन संक्रमण की आशंका के मद्देनजर पिछले डेढ़ वर्ष से राज्य में पंचायत और नगर निकाय चुनाव लंबित है। बता दें, राज्य निर्वाचन आयोग दोनों ही चुनाव की तैयारियां लगभग पूरी कर चुका है। अब राज्य सरकार को चुनाव की तिथि निर्धारित करने का फैसला लेना है। विशेषज्ञों के मुताबिक अक्टूबर महीने में तीसरी लहर पीक पर पहुंच सकती है। ऐसे में अक्टूबर के बाद ही चुनाव की तिथि निर्धारित करने पर चर्चा की जाएगी। बता दें, तीसरी लहर की आशंका समाप्त होने के बाद नवंबर दिसंबर में नगर निकायों और अगले वर्ष की शुरुआती महीने में पंचायत चुनाव कराए जा सकते हैं। टेबल टेनिस में गढ़वा के बच्चे आगे। टेबल टेनिस के खेल में राज्य के साथ साथ राष्ट्रीय प्रतियोगिता में गढ़वा जिले के स्कूली बच्चों का डंका बज रहा है। बता दें, टेबल टेनिस की राष्ट्रीय प्रतियोगिता में जिले के अब तक ग्यारह बच्चे भाग ले चुके हैं। राष्ट्रीय स्तर पर यहां के बच्चे तो मेडल जीत नहीं सके, लेकिन राज्य स्तरीय प्रतियोगिता में यहां के खिलाड़ी जमशेदपुर के बाद राज्य में दूसरे स्थान पर हैं। बता दें, गढ़वा जिले टेबल टेनिस संघ सन 2009 में अस्तित्व में आया। गुमला में सहायक अभियंता तीस हजार घूस लेते गिरफ्तार। झारखंड के गुमला जिले में बुधवार की दोपहर भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो की टीम ने सहायक अभियंता को घूस लेते पकड़ा है। बता दें, एसीबी रांची की टीम ने भरनो प्रखंड के सहायक अभियंता वरुण कुमार रंजन को तीस हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया है। वह मनरेगा कार्य के बदले रिश्वत ले रहा था।
रांची के रिम्स में मरीजों की थाली में चिकन के साथ मिठाई। रांची के रिम्स में भर्ती मरीजों को मिलने वाले भोजन में अब जरूरत के हिसाब से मिठाई भी दी जा रही है। बता दें, अभी तक उन्हें चिकन, अंडा, पनीर सप्ताह में एक दिन दिया जाता है। इसकी शुरुआत स्वतंत्रता दिवस से की गई है। इसके लिए मरीजों को दो हिस्से में बांटा गया है, जिसमें सामान्य मरीज और मधुमेह मरीजों के लिए अलग अलग डाइट तैयार किया गया है। बता दें, पहले दिन मरीजों को मिठाई में लड्डू दिया गया, साथ ही जो मधुमेह के मरीज हैं उन्हें सूजी का हलवा भी दिया गया। वर्ल्ड यूथ आर्चरी में कोमालिका का गोल्ड। पोलैंड में वर्ल्ड यूथ आर्चरी चैंपियनशिप में गोल्ड जीतने के बाद कोमालिका बारी बुधवार को रांची पहुंची। बता दें, जहां खेल के उप निदेशक विनय कुमार मिश्रा और रांची डिस्ट्रिक्ट एसोसिएशन द्वारा उनका स्वागत किया गया। एयरपोर्ट पर बातचीत करते हुए कोमालिका ने बताया कि अब उनका अगला लक्ष्य आगामी सीनियर वर्ल्ड चैंपियन में गोल्ड पर निशाना साधना है। इसके लिए बेहतर तैयारी करना जरूरी है, जिस पर उनका सारा ध्यान रहेगा। उन्होंने बताया कि वर्ल्ड यूथ आर्चरी चैंपियनशिप में उम्मीद के मुताबिक प्रदर्शन रहा, अब आगे इवेंट की तैयारी में पूरी तरह से जुट जाना है। रांची के कमरे में अमोनिया गैस रिसाव। रांची जिला अंतर्गत रातू थाना क्षेत्र के कमरे स्थित अमोनिया गैस कंपनी में बुधवार के दोपहर गैस रिफिलिंग के दौरान वाल्व खुलने की वजह से गैस रिसाव हो गया। बता दें, गैस रिसाव होने से जहां आसपास के क्षेत्रों में अंधेरा फैल गया, वहीं अफरा तफरी का माहौल भी उत्पन्न हो गया। गैस रिसाव होने से अगल बगल के दुकानों में बैठे लोग के आंख और नाक में जलन होने पर लोग भागने लगे। इससे एन एच पचहत्तर पर आवागमन बाधित हो गया। झारखंड सीएम ने साहेबगंज के बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का लिया जायजा। संथाल परगना के दो दिवसीय दौरे पर गोड्डा के बाद साहेबगंज पहुंचे झारखंड के सीएम Hemant Soren ने बाढ़ प्रभावित इलाकों में सरकार द्वारा हर संभव मदद पहुंचाने की बात कही। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार बाढ़ से प्रभावित लोगों की सुरक्षा के लिए पूरी तरह से कटिबद्ध है। साथ ही बाढ़ में फंसे मवेशियों को सुरक्षित स्थल पर लाने, मवेशियों के चारे की व्यवस्था करने, लोगों के बीच खाद्य सामग्री आपूर्ति करने, लोगों को सुरक्षित स्थान पर लाने, उन्हें मेडिकल सुविधा प्रदान करने जैसे मूलभूत सुविधाओं के लिए तत्पर होकर कार्य करने एवं उन्हें तत्काल सभी सुविधाएं उपलब्ध कराने की बात कही है। पेंशन शुरू नहीं होने को लेकर प्रधानाध्यापकों की बैठक। झारखंड पेंशनर्स कल्याण समाज की बैठक बुधवार को हुई। इसमें दो हज़ार उन्नीस से सेवानिवृत्त एवं अब तक पेंशन से वंचित प्रधानाध्यापकों ने भाग लिया। सभी प्रधानाध्यापकों ने जानकारी दी कि उन्हें अब तक पेंशन लाभ एवं उपादान से वंचित रखा गया है। प्रधानाध्यापकों ने कहा कि विभिन्न विभागीय प्रक्रियाओं में उलझाकर विभाग के द्वारा किसी न किसी प्रकार से उसे लंबित करने का प्रयास किया जा रहा है। कहा गया कि लंबी अवधि तक छात्र छात्राओं का भविष्य बनाने के बाद प्रधानाध्यापक सेवानिवृत्त के उपरांत आज जीवन यापन की समस्या से जूझ रहे हैं।
झारखंड में तसर से राज्य में ही साड़ियों का निर्माण। झारखंड के तसर से राज्य में ही अब कपड़ों का निर्माण शुरू हो गया है। बता दें, यहाँ के रेशम के धागों को पिरोक अब उसे खूबसूरत साड़ी का रूप दिया जाने लगा है। सीएम Hemant Soren के आदेश के बाद झारखंड राज्य खादी बोर्ड ने इसकी पहल की है। अभी चांडिला स्थित उत्पादन और प्रशिक्षण केंद्र में साड़ियों का उत्पादन शुरू हुआ है। बता दें, यहाँ बुनकर धागों की बुनाई से लेकर डिजाइनिंग तक का काम कर रहे हैं। इससे राज्य के बुनकरों को आने वाले समय में रोजगार के साथ झारखंड में बनी साड़ी को बाजार भी मिलेगा। धन्यवाद।